इस चैनल की कमेंट्री के थ्रू उस तेजी को आपने पहले वो सुनाता हूं आपको।
एक मैसेज मार्केट का क्लियर हो गया है, buy on dips. Only strategy market में बाय ऑन डिप्स। मोमेंटम मत चेज करिए, लेकिन डिप्स को बाय ज़रूर करिए, इवेंचुअली पैसा बनेगा आपका। बड़ी रेजिस्टेंस है तेईस छः सौ पचास से तेईस सात सौ की, और मेरा ये मानना है कि अगर आपने इसको निकाल दिया तो तेईस आठ सौ, तेईस नौ सौ तक के लेवल ओपन हो जाएंगे निफ्टी पर। तेईस आठ सौ से चौबीस हज़ार के बीच एक पॉसिबल है हज तक कि मार्केट बढ़े। और ये बहुत सिंपल है, ये ट्रेंडिंग मार्केट है, मोमेंटम मार्केट है, जहां तक जा रही है वहां तक आपको इसको अप्रोच करना है। प्री बजट रैली में निफ्टी चौबीस पाँच सौ तक भी जा सकता है। ये इस समय मार्केट में बहुत स्ट्रांग मोमेंटम है।
और आपकी स्क्रीन पर चौबीस हजार निफ्टी पहली बार पार करते हुए।
जो मेरी गट फीलिंग थी, मेरी गट फीलिंग थी कि चौबीस एक सौ भी आज दिखना चाहिए। वो चौबीस एक सौ दिखने के लिए आपको एक बार चौबीस हज़ार अट्ठाईस, चौबीस हज़ार उनतीस क्रॉस करना पड़ेगा।
ये था भाई साहब पिछले चार दिनों का ताबड़तोड़ परफॉर्मेंस और उसमें इस तरह से ब्यूटीफुली आप सबकी मदद और नेविगेट करा। मुझे याद पड़ता है सोमवार की सुबह जब ग्लोबल संकेत गड़बड़ा गए थे, उस समय कुछ डोमेस्टिक संकेत भी रविवार शाम के कंफ्यूजिंग थे। तब बातचीत हुई थी तेईस तीन सौ पचास की कि गिरावट में उस जोन्स पे खरीदारी। प्रिसाइसली मंडे को तेईस तीन सौ पचास ही देखिएगा जाके इंटरडे लोस थे शुरुआती गिरावट के। उस गिरावट में खरीदा, उसके बाद से कन्विक्शन बरकरार रहा। इसी जर्नी में इसी हफ्ते बातचीत हुई थी कि इस तरह के मूव्स देखते हुए लग रहा है कि एक्सपायरी के दिन ही मैं सरप्राइज नहीं होऊंगा, चौबीस हजार आपको आपकी स्क्रीन पे देखने को मिलेगा। कल हमने वो एक्सपायरी के दिन चौबीस हजार भी देखा और ऑलमोस्ट चौबीस एक सौ भी निपटा डाला।
तेरह पॉइंट से रह गया वो चौबीस हज़ार से।
हाँ, वो कहने वाली बात हो गई, चौबीस एट्टी सेवन तक तो गया, एट्टी थ्री तक, जो एट्टी सेवन तक गया, बढ़िया रहा।
हाँ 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 हाँ
अब आज से नई सीरीज का आगाज, लेकिन क्या रही है पिछली सीरीज, क्या रहा है पिछली सीरीज में वो हमारा, I am sure जितने दर्शकगण होंगे गाड़ी कमाई करी होगी, बस अगर टू द टी फॉलो करा होगा।
गाड़ी कमाई करी होगी, गाड़ी कमाई करी होगी आशीष। लेकिन आज मैं जो अभी मैं एक बिग कॉल ले रहा हूँ, वो मैं ये ले रहा हूँ कि आज आप प्रॉफिट बुकिंग करें।
हाँ।
उसके तीन चार कारण हैं। एक तो आज फ्राइडे, मार्केट एलिवेटेड है और अब मार्केट में Risk-Reward काफ़ी ख़राब है। देखिए, मैं एक ऐसा इंडिविजुअल हूँ जो हमेशा मार्केट में Risk-Reward की बात करता है। सिंपल Risk-Reward अच्छा होना चाहिए। इस लेवल पर जहां ऑलरेडी इतनी बड़ी रैली हो चुकी है और एक और सौ पॉइंट से ऊपर का अगर गैप अप हो रहा है, उसके बाद यहाँ से Risk-Reward बहुत ख़राब है। अगर आपकी एंट्री इक्कीस तीन सौ पचास की है, जो हमने आवाज़ पे कराई थी, तीन सौ पचास पे नहीं कर पाए, चलिए ठीक है, कोई नहीं, इक्कीस चार सौ पचास, इक्कीस पाँच सौ पे तो करी ही होगी। अगर वहाँ पर आपने कराया साढ़े छः सौ, सात सौ पॉइंट अगर आपको चार दिन में निफ्टी पर मिल रहे हैं तो प्रॉफिट बुक करें। अगर नहीं करना है प्रॉफिट बुक तो अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करें, ठीक है।
ट्रेल करें अपना स्टॉप लॉस, लेकिन यहाँ पर फ्रेश बाय नहीं है। मैं ये एक चीज़ साफ क्लियर करने वाला हूँ कि यहाँ पर फ्रेश बाय नहीं है। अब उसके मैं रीज़न बताता हूँ बेसिक, बाकी जब हम ट्रेड सेटअप वगैरह पे आएंगे तो डिटेल में डिस्कस करेंगे। एफआईआई का long exposure start of the series 82% और नेट लॉन्ग 3.2 लाख कॉन्ट्रैक्ट्स, इस स्प्लिट पर रहिएगा। आशीष, नॉर्मली मैं जब भी सीरीज की स्टार्ट होती है हमेशा ये नंबर देखता हूँ, और आपको याद होगा जितनी बार एफ आई आई का ये नंबर उल्टा रहा है, 80% शॉर्ट, 90% शॉर्ट, मैंने सीना ठोक कर कहा है कि अब यहाँ पर लॉन्ग कर लीजिए क्योंकि इतने शॉर्ट्स हैं, सिस्टम में रैली होगी। यहाँ पर इतने लॉन्ग हैं, साढ़े तीन लाख कॉन्ट्रैक्ट के करीब लॉन्ग है, 82% लॉन्ग एक्सपोजर है। अब एफ आई आई भी लॉन्ग हो गए, हमारा रिटेल बाय कर रहा है, बेचेगा कौन? बेचेगा कौन? वैसे पता है कॉर्पोरेट, हर कोई देखिए अब हर कोई ब्लॉक, रोज दिन की चार ब्लॉक डील हो रही है, दिन की चार ब्लॉक डील रोज हो रही है और प्रमोटर बेच रहे हैं। प्रमोटर से ज़्यादा कोई नहीं जानता अपनी कंपनी के बारे में। ये एक और एग्जाम्पल है कि इस समय, ये रिदम देसाई ने भी बात कही थी कि अगर एफ आई आई भी बाइंग करेंगे, डोमेस्टिक बाय करेगा तो बेचेगा कौन? बेचने आएगा फिर कॉर्पोरेट। कॉर्पोरेट को लगेगा कि ये अच्छा प्राइस है, मैं अपने आप को डिलीवरेज कर लेता हूँ। एक और एग्जांपल देता हूँ, वोडाफोन आइडिया कहाँ से, एक सिर्फ स्टॉक मार्केट, ये सिर्फ एक बुल मार्केट की वजह से एक कंपनी बच गई। वन आई कंपनी जो खत्म हो गई थी, क्लियर था कि कंपनी खत्म हो जाएगी, सिर्फ एक बुल मार्केट की वजह से बच गई। हर वेंडर, वेंडर तक अपनी पेमेंट, वो स्टॉक्स में लेने को तैयार हो गए। गवर्नमेंट ने अपनी जो डेट थी वो इक्विटी में कन्वर्ट कर ली। दस रुपये पे लिया था वो बीस रुपये हो जाएगा, वो गवर्नमेंट शायद थोड़ा सा निकल भी जाएगा वहाँ से। तो ये बुल मार्केट के कमाल होते हैं। तो ये मुझे लग रहा है कि यहाँ पे अभी कॉर्पोरेट्स और बेचेंगे, मुझे लग रहा है और बहुत ब्लॉक डील्स आएंगी और अर्निंग सीजन शुरू होने से पहले, ब्लॉक डील विंडो क्लोज होने से पहले आप बहुत सारी ब्लॉक डील्स और देखेंगे। एक एच सी एल टेक में ब्लॉक डील हो रही है आज, पॉलीकैब में हो रही है, बड़े ब्लॉक्स हो रहे हैं जो इस समय हो रहे हैं। एफ आई आई की लॉन्ग पोजीशन हिस्टोरिक हाई पर, इतनी हाई लॉन्ग पोजीशन कभी नहीं रही। और एक चीज़, मैंने कल एक चीज़ कही थी कि पुट कॉल रेशो को मैं रिविजिट करूंगा स्टार्ट ऑफ द सीरीज में। कल वाले और परसों वाले पुट कॉल रेशो को मैंने कहा था इग्नोर कर दें क्योंकि एक्सपायरी है, मोमेंटम आपके फेवर में रहेगा। अब लेकिन एक्सपायरी हट चुकी है और अब put call ratio start of the series 1.49, बहुत एलिवेटेड है ये पुट कॉल रेशो। और एक चीज़, आप तीन चार दिन से मार्केट ब्रेथ देखिए, एक बार जरा कल का भी मिड कैप और स्मॉल कैप इंडेक्स का इंट्राडे देकर आइए, तीन चार दिन से मार्केट ब्रेथ देखिए, खराब है मार्केट ब्रेथ, मार्केट ब्रेथ खराब है। कल भी देखिए मिड कैप इंडेक्स भले टुवर्ड्स द एंड थोड़ा सा चला हो, लेकिन स्मॉल कैप तो मेरे ख्याल से रेड में बंद हुआ था कल। ये देखिए, ये स्मॉल कैप इंडेक्स कल, कल ये और दो तिहाई परसेंट रेड में बंद हुआ था ये। और एडवांस डिक्लाइन इस पूरे हफ्ते खराब रहा है, हर दिन डिक्लाइंस के फेवर में रहा है एडवांस डिक्लाइन। ये कल हर बढ़ने वाले शेयर के सामने दो गिरने वाले शेयर थे। तो टेक्निकली मार्केट इंडेक्स लेवल पर चल रहा है। एक और वही हमारा ये रहा है कि Large Cap पे Focus करें आप, मिड कैप को अवॉइड करें। और Large Cap चल रहे हैं, हर दिन मार्केट को कोई ना कोई लीडरशिप मिल जाती है, कभी एच डी एफ सी बैंक से, कभी रिलायंस से, कल आई टी से मिल गई, आज हो सकता है किसी और सेक्टर से मिल जाए। तो इसके लिए शॉर्ट कॉल नहीं है निफ्टी पर, शॉर्ट कॉल मैं बिल्कुल नहीं ले रहा हूं, लेकिन प्रॉफिट बुकिंग करें। बहुत ज़्यादा मिड और स्मॉल कैप शेयरों से बचें यहाँ पर, Large Cap पर Focus करें। और एक लास्ट पॉइंट जो मैं कहना चाहता हूँ, क्यों मेरा एक और रीज़न है कि आपको प्रॉफिट बुक करना चाहिए। ये टेबल मैंने कल भी प्रेजेंट करी थी, मैं आज फिर प्रेजेंट कर रहा हूँ। अब इस टेबल को देखिए और एक चीज़ समझिए, रोज मार्केट आपको सुबह सुबह एक लो दे रहा है। ये जो लो बन रहे हैं ना, ये रोज सवा नौ से साढ़े नौ के बीच में बन रहे हैं और मार्केट आपको रोज गैप डाउन दे रहा है या फ्लैट मूव दे रहा है बाय करने के लिए। आज मार्केट आपको वो नहीं दे रहा है, आज मार्केट आपको सीधा सौ पॉइंट का गैप अप दे रहा है। अब देखिए लो था तेईस तीन सौ पचास का, बंद हुए तेईस पाँच सौ सैंतीस पर, तेईस पाँच सौ बासठ का लो तेईस सात सौ इक्कीस, तेईस छः सौ सत्तर, तेईस आठ सौ अड़सठ। कल भी हमारी बात हुई थी कि तेईस आठ सौ पाँच का स्टॉप लॉस होगा और हम सॉरी तेईस छः सौ सत्तर का स्टॉप लॉस होगा। अब तेईस आठ सौ पाँच का लो चौबीस हज़ार चौवालीस। अब प्रॉब्लम क्या है, अब आज का स्टॉप लॉस क्या होगा, तेईस हज़ार आठ सौ पाँच। हम खोलेंगे कहाँ पर, चौबीस हज़ार चौवालीस पर। अगर आप सौ पॉइंट और ऐड कर दें चौबीस हज़ार एक सौ पचास पर, इसका मतलब आज आपका जब ट्रेड आप स्टार्ट करेंगे तो आपका स्टॉप लॉस साढ़े तीन सौ पॉइंट दूर होगा। साढ़े तीन सौ पॉइंट दूर निफ्टी का स्टॉप लॉस कोई लॉजिकल स्टॉप लॉस नहीं है। इसके लिए मैं कह रहा हूं कि आज एक और, एक और कारण है कि थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग कर लें। देखिए थोड़ा पैसे को एंजॉय करना भी आना चाहिए, सिर्फ ये नहीं है कि बस पैसा कमाते जाना है आपको, थोड़ा पैसा एंजॉय करना भी आना चाहिए। प्रॉफिट बुक करिए, थोड़ा एंजॉय करिए, मैच देखिए, कहीं वीकेंड पर जाइए, उसके बाद मंडे को फ्रेश कॉल दीजिए।
यस, हाँ बढ़िया।